मुंबई में एहमदिया मुस्लिम जमात ने एक प्रेस कॉन्फरेंस कर 6 फेवरी को होने वाले शांति सम्मेलन के बारे में लोगों को बताया और कहा कि इस समय देश का माहौल खराब है और इसे सही करने के लिए हमारी तरफ से ये छोटी सी पहले इस शांति सम्मेलन का इन लोगों ने नारा दिया प्रेम सबके लिए गुरूना किसी से नहीं इस शांति सम्मेलन की स्थापना पंजाब प्रंद के गुरुदासपूर से 1889 से शुरू हुई थी और आज पूरे 207 देशों में इस तरह का सम्मेलन हो रहा है इस मौके पर एहमद्या मुस्लिम जमात की ओर से तमाम लोग मौजूद थे इस शांति सम्मेलन में तमाम धर्मों के धरम गुरू मौजूद होंगे और अपने धर्मों के बारे में बताएंगे और लोगों को बाईचारा के साथ रहने की अपील करेंगे इस तरह के शांती सम्मेलन एहमद्या मुस्लिम जमात हर साल करती आ रही है और देश के अलग-अलग जगाओं पर आईजन होता है पीस सिंपोजियम हमारा 6 फेबरवरी को रशियन सेंटर फॉर साइंस और कल्चर हॉल में होगा और इसमें तमाम बड़े-बड़े स्कॉलर्स मुख्तलिफ मजाहिब के आएंगे और अपनी रहानी अपनी जो मजभी किताब है उसके जरिया से पीस और अमन का पेगाम दुनिय हमने यही कोशिश की है कि जितने भी धरम गुरू यहां पर मौजूद हैं मुख्तलिफ मजाहिब के उन सब को मदू किया जाए लेटर्स के जरिया से उनको हमने बुलाया है और कोशिश हमने यही करनी है कि अमन के पेगाम को पीस के पेगाम को दुनिया में फैलाया जाए और हमारी जमात का यही मौटो है कि love for all, hatred for none, महबत सब के साथ की जाए, नफरत किसी के साथ नहीं की जाए, गिरना किसी के साथ नहीं की जाए, यही हमारा मैन मौटो है, यही हमारा मकसद है. पहरत की अगर हम बात करें बलके पुरी दुनिया की अगर हम बात करें इस वकद पुरी दुनिया में दो सॉप ममालख में, बौन साथ कंट्रीमाइब में हमारी जमातें मौजूद हैं, बाकाइदा लिंक्ड हैं एक दूसरे के साथ। हमारे एक खलीफा हैं जो हमारी बाकाइदा कमांड करते हैं और उनके होकम से ही तमाम दुनिया में जितनी भी हमारे मिशन हाउस हैं हमारी जमाते हैं वो चलती हैं हमारे मिशनरीज काम करते हैं हिंदुस्तान भर में जितने भी मैं समझता हूं स्टेट्स हैं हर स्टेट में हमारे मिशनरीज काम करें हमारे मिशन हाउसिज हैं और हिंदुस्तान भर में तकरीब हमारी इस वकत तेरह सो के करीब हमारी जमाते हमारी बरांचे मौजूद है